हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Oppo F25 Pro phone में आप लोग font style कैसे चेंज कर सकते हो। अगर आपके पास एक Oppo F25 Pro phone है और इस फ़ोन में जो आपको text style को चेंज करना है, आपके फ़ोन में पूरे सिस्टम में जो भी यहाँ पर टेक्स्ट लिखे हुए हैं इसको बोलते हैं गाइस फ़ॉन्ट। तो अगर आपको इस फ़ॉन्ट मतलब जो टेक्स्ट साइज स्टाइल होता है गाइस, इसको जो चेंज करना है, दूसरा यहाँ पर text style, unique unique text style आपको लगाना है। बहुत सारे फ़ोन में आपने देखा होगा इसकी जो भी लिखावट होता है वो जो है थोड़ा सा स्टाइलिश होता है। तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में भी जो अपने font style को चेंज कर सकते हो, आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Font style को चेंज करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा पर्सनलाइजेशंस का, तो इस पर्सनलाइजेशंस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ़ॉन्ट एंड डिस्प्ले साइज़ का ऑप्शन मिलेगा, तो इस फ़ॉन्ट एंड डिस्प्ले साइज़ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको दो टेक्स्ट स्टाइल देखने को मिलेंगे जो कि बिल्कुल नॉर्मल है। तो अगर आपको थोड़ा सा स्टाइलिश download करना है तो फ़ोन का मोबाइल डाटा ऑन कर लीजिए, वाईफाई के साथ कनेक्ट कर लीजिए। उसके बाद मोर पे क्लिक कर दीजिए। मोर पे क्लिक करते ही यहाँ पर आपको बहुत सारे यूनिक यूनिक text style देखने को मिलेंगे। देख सकते हैं कितने सारे हैं। तो जो भी आपको पसंद आता है गाइस उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अप्लाई का ऑप्शन है, अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो ये जो टेक्स्ट स्टाइल है गाइस आपके फ़ोन में चेंज होके अप्लाई हो जाएगा। अभी मैं दिखा देता हूँ मेरे फ़ोन का टेक्स्ट स्टाइल। यहाँ पर देख सकते हैं मेरे फ़ोन का जो टेक्स्ट स्टाइल है गाइस वो यूनिक जो है यहाँ पर से मैंने सेट करके दिखा दिया। तो आप लोग बहुत सारे यूनिक यूनिक टेक्स्ट स्टाइल को अपने फ़ोन में लगा सकते हो। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Oppo F25 Pro phone में आप लोग font style को चेंज कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।